स्टूडेंट्स, आज हम यहाँ पर nomenclature करेंगे एमाइंस का। इसमें हम आज aliphatic amines और aralkyl amines का nomenclature देखेंगे, IUPAC names and common names. तो सबसे पहले जो है हम यहाँ पर ये देखेंगे aliphatic amines जो है उनकी हम नेमिंग जब करते हैं स्टूडेंट्स तो वो होती है एल्काइल एमाइंस के साथ में, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हमने सबसे पहले स्टार्ट किया है प्राइमरी एमाइंस से। प्राइमरी एमाइंस जैसे कि आपको पता है कि अगर हमारे पास में एन एच टू ग्रुप जो है एमाइन ग्रुप अटैच है, उसके साथ में केवल एक ही एल्काइल ग्रुप है, मिथाइल ग्रुप है जो कि, तो ये जो है हमारे पास में हो गया यहाँ पर मिथाइल एमाइन और एमाइनो मिथेन, ठीक है। और IUPAC नेम जो है उसका होगा मिथेना एमाइन। याद रखें कि एमाइन से जो है ये IUPAC नेम्स यहाँ पर ख़त्म होते हैं और एक ही कार्बन एटम का मिथाइल ग्रुप है तो मिथेना एमाइन हो जाएगा, क्योंकि मिथेन का एक हाइड्रोजन एमाइन ग्रुप से रिप्लेस हुआ है, मिथेना एमाइन। नेक्स्ट हम यहाँ पर कंपाउंड देखते हैं स्टूडेंट्स, उसके अंदर C H three, C H two, N H two, तो इथाइल एमाइन और एमाइनो इथेन जो है वो हमारा यहाँ पर हुआ second compound common name. IUPAC name होगा इसका इथेना एमाइन, ठीक है। नेक्स्ट जो है कंपाउंड यहाँ पर हम थ्री कार्बन एटम्स का ले रहे हैं स्टूडेंट्स। थ्री कार्बन एटम में प्रोपेना एमाइन जो है वो यहाँ पर IUPAC नेम होगा, लेकिन कॉमन नेम होगा N propyl amine. Normal propyl amine और वन एमाइनो प्रोपेन, ठीक है। वन पर क्या लगा हुआ है एमाइनो ग्रुप, और वैसे क्या है ये प्रोपेन, तो एन प्रोपाइल एमाइन और वन एमाइनो प्रोपेन जो है ये इसका कॉमन नेम है, और थ्री कार्बन एटम्स की चेन है तो ये प्रोपेना एमाइन एक हाइड्रोजन को रिप्लेस कर दिया एन एच टू से, प्रोपेना एमाइन, या फिर आप इसको प्रोपेन वन एमाइन या वन प्रोपेना एमाइन कुछ भी कह सकते हैं। नेक्स्ट हमने यहाँ पर जो कंपाउंड लिया है स्टूडेंट्स वो है, यहाँ पर हमने थ्री कार्बन एटम की चेन ली। थ्री कार्बन एटम की चेन के अंदर जो सेकेंड कार्बन एटम है उस पर एन एच टू ग्रुप लगाया हुआ है, ठीक है। तो ये जो है हमारे पास में कंपाउंड यहाँ पर ब्रांचिंग के अंदर है। आइसोप्रोपाइल ग्रुप जो है कॉमन नेम होता है इसका। अगर सिर्फ हम इतना यहाँ पर कंपाउंड देखें तो ये जो है अगर इतना देखें तो ये सिर्फ आइसोप्रोपाइल बनता है। आइसोप्रोपाइल के अंदर अगर एन एच टू लग गया है तो ये आइसोप्रोपाइल एमाइन हो गया, ये टू एमाइनो प्रोपेन इसका कॉमन नेम हो जाएगा। और यहाँ पर propane two amine, propane two amine इसका हमारे पास में हो जाएगा IUPAC नेम या टू प्रोपेना एमाइन, दोनों ही आप बोल सकते हो। ये हो गया इसका IUPAC नेम। हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं student secondary amine. Secondary amines के अंदर हमारे पास में NH के साथ एक अल्काइल ग्रुप और आ गया है, जो कि हमने प्राइमरी अमाइंस में ये पढ़ा था C H three N H two, तो एक हाइड्रोजन की जगह एक सी एच थ्री आ गया है। यहाँ पर दो मिथाइल ग्रुप सेम भी हो सकते हैं, यानी अगर हम सेम लेंगे तो ये हमारे पास में हो गया डाई मिथाइल एमाइन या एन मिथाइल एमाइनोमिथेन। और IUPAC नेम हो गया इसका एन से अटैच है स्टूडेंट्स, ये एन हम यूज करते हैं यहाँ पर, एन जो है अमाइनो के लिए यूज कर रहे हैं, तो ये एन मिथाइल मिथेना एमाइन, एन के साथ में मिथाइल है, नहीं तो ये मिथेना एमाइन है, ठीक है। और अगर हमारे पास में यहाँ पर दो अल्काइल ग्रुप्स जो लिए हैं वो डिफरेंट हैं, तो ये इथाइल मिथाइल एमाइन हो गया। इथाइल और मिथाइल के अंदर अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में आप इसको अरेंज करोगे, इथाइल पहले आएगा फिर मिथाइल आएगा, तो इथाइल मिथाइल एमाइन और एन मिथाइल एमाइनो इथेन हो गया ये। और यहाँ पर IUPAC नेम हो जाएगा एन मिथाइल, एन के साथ में मिथाइल है, नहीं तो ये है इथेना एमाइन, ठीक है। तो ये कॉमन नेम और IUPAC नेम हमारे हुए सेकेंडरी एमाइंस के, जो हमने यहाँ पर दो एग्जाम्पल देखे। नेक्स्ट हम यहाँ पर पढ़ेंगे स्टूडेंट्स टर्शरी एमाइंस, ठीक है। तो टर्शरी एमाइन के अंदर जो है यहाँ पर हमारे पास में नाइट्रोजन के साथ में तीन एल्काइल ग्रुप्स अटैच हैं, तीनों सेम भी हो सकते हैं, डिफरेंट भी हो सकते हैं। अगर सेम है तो यहाँ एग्जाम्पल देखें, ट्राई मिथाइल एमाइन, यहाँ पर तीन मिथाइल हैं तो tri methyl amine common name हो गया, और इसका दूसरा नाम हो सकता है एन एन, क्योंकि एक नाइट्रोजन से मिथाइल, उसी नाइट्रोजन से फिर मिथाइल, तो हम यहाँ पर इसको लिखेंगे N comma N dash di methyl, दो मिथाइल है तो डाई मिथाइल एमाइनो मिथेन, ठीक है। और अगर हम इसका IUPAC नेम देखेंगे तो ये हो जाएगा एन एन डाई मिथाइल मिथेना एमाइन। मैंने आपको पहले ही बताया था कि एमाइन से जो है ये IUPAC नेम्स जो हमारे ख़त्म होंगे, ठीक है। तो ये होगा methena amine, N N di methyl methena amine. अब हम एग्जाम्पल ऐसा देखेंगे स्टूडेंट्स जिसके अंदर हमारे पास में जो एल्काइल ग्रुप है टर्शरी एमाइंस के साथ में वो डिफरेंट हैं। तो एक नाइट्रोजन के साथ में यहाँ पर मिथाइल अटैच है, इथाइल अटैच है और थर्ड वाला भी इथाइल अटैच है, तो हम इसकी नेमिंग कैसे करेंगे, N ethyl N methyl एन के साथ में क्या अटैच है, मिथाइल भी है, इथाइल भी है, और वैसे क्या है ये एमाइनो इथेन, ठीक है। और अगर IUPAC नेम इसका देखें तो एन के साथ इथाइल, एन के साथ मिथाइल और इथेना एमाइन, ठीक है। टर्शरी एमाइन हो गया क्योंकि तीन एल्काइल ग्रुप्स अटैच है नाइट्रोजन के साथ में। नेक्स्ट हमने यहाँ पर देखने हैं एग्जाम्पल स्टूडेंट्स, वो हैं aralkyl amines. Aralkyl amines जो है यहाँ पर हमारे पास में पहला एग्जाम्पल हम यहाँ पर लेकर चल रहे हैं स्टूडेंट्स, उसमें बेंजीन पर क्या अटैच है, C H two N H two, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास में बेंजाइल एमाइन, या इसको हम बोल सकते हैं फिनाइल। ये फिनाइल ग्रुप हमारा किसके साथ में अटैच है, एमाइनोमीथेन के साथ, ठीक है। तो ये कॉमन नेम हो गया और IUPAC नेम क्या हो जाएगा, फिनाइल ग्रुप किसके साथ में अटैच है, मिथेना, मिथेना एमाइन के साथ। तो फिनाइल मिथेना एमाइन इसका IUPAC नेम हो गया। नेक्स्ट जो है हम यहाँ पर देख रहे हैं इसमें बेंजीन के साथ में क्या अटैच है, C H two, C H two, N H two, ठीक है। अब यहाँ पर एमाइनो ग्रुप के साथ जो कार्बन फर्स्ट अटैच है वो अल्फा कार्बन एटम है, उससे नेक्स्ट बीटा कार्बन एटम है, तो बीटा के साथ में फिनाइल रिंग अटैच है, तो ये बीटा फिनाइल इथाइल एमाइन, ठीक है। ये हो गया इसका कॉमन नेम। IUPAC नेम के अंदर अल्फा बीटा तो हम कॉमन नेम में करते हैं नंबरिंग, और IUPAC में 1 और 2 से 1 2 3 ऐसे चलती है। तो यहाँ पर सेकेंड कार्बन एटम से फिनाइल ग्रुप अटैच है, तो ये हो गया 2 फिनाइल इथेना एमाइन। हम पढ़ रहे हैं स्टूडेंट्स कॉम्प्लेक्स aliphatic amines. इसके अंदर कुछ एग्जांपल्स हम पढ़ेंगे। कॉम्प्लेक्स aliphatic amines के अंदर हमने यहाँ पर कार्बन एटम की चेन ली है, जिसके अंदर हमारे पास में थर्ड कार्बन एटम से अमाइनो ग्रुप अटैच है, 2 से मिथाइल ग्रुप अटैच है। अब ए और एम जो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज होंगे तो अमाइनो ग्रुप पहले आएगा और मिथाइल ग्रुप बाद में आएगा। 3 अमाइनो 2 मिथाइल पेंटेन, ठीक है। तो ये जो है हमारे पास में यहाँ पर कंपाउंड हो गया जिसका कॉमन नेम है 3 अमाइनो 2 मिथाइल पेंटेन। और दूसरा हमारे पास में IUPAC नेम हो जाएगा। IUPAC नेम क्या होगा, 2 मिथाइल पेंटेन 3 एमाइन। नेक्स्ट जो है हमने यहाँ पर एग्जाम्पल लेना है स्टूडेंट्स, वो लिया है हमने सेकेंड कार्बन एटम से हमारे पास में क्या क्या अटैच है, एन एन डाई मिथाइल, एन के साथ में क्या क्या अटैच है, सेकेंड कार्बन एटम के साथ में 2, सेकेंड कार्बन एटम के साथ एन एन डाई मिथाइल जो कि हम ब्रैकेट में डालेंगे, 2 के बाद डैश डाल के N N di methyl amino और ये जो है हमारे पास में सेकेंड कार्बन एटम से अटैच जो कार्बन चेन थी चार कार्बन एटम की, वो क्या हो गई, ब्यूटेन, ठीक है। तो two N N dimethyl amino butane, common name IUPAC name two N N dimethyl butane amine, amine से खत्म होगा। नेक्स्ट हमने यहाँ पर कंपाउंड जो लेना है स्टूडेंट्स वो है हमारे पास में एग्जाम्पल। इसके अंदर हमने यहाँ पर कार्बन एटम की ये चेन ली हुई है, ठीक है। अब इसके अंदर आ, हमारे पास में सेकेंड कार्बन एटम के साथ क्या अटैच है स्टूडेंट्स, हमने ये जो है कार्बन चेन ली, इसमें नंबरिंग करते हुए first second second carbon atom पर ये हमारे पास में N H two amine group लगा हुआ है जिसमें एक अल्काइल ग्रुप अटैच है, मिथाइल ग्रुप। तो हम इसको क्या बोलेंगे कि टू ब्रैकेट स्टार्ट करके two dash bracket start N पर क्या है मिथाइल, और नहीं तो ये एमाइनो, और अब हम इस चेन की नेमिंग करेंगे, ठीक है। तो हमें यहाँ पर two dash N dash methyl amino तो ब्रैकेट में डालेंगे, और फिर हम यहाँ पर जो हमारे पास में one two three four five, five carbon atom की चेन है उसको हम यहाँ पर नेमिंग देंगे पेंटेन से, जिसमें fourth one two three four, fourth carbon atom पर मिथाइल ग्रुप अटैच है। तो ये इसका नाम क्या हो गया, two dash N methyl amino, ठीक है, और फोर मिथाइल पेंटेन। अब आप याद रखें कि हम इसे सेपरेट किससे करेंगे, यहाँ पर जो हमारे न्यूमेरिकल वैल्यू है उनको सेपरेट किससे करना है, डैश से। अब अ, हमें ये भी पता है स्टूडेंट्स कि दो न्यूमेरिकल वैल्यूज़ को तो हमेशा हम कॉमा से सेपरेट करते हैं, और इस तरह से हम यहाँ पर न्यूमेरिकल वैल्यूज़ और वर्ड्स को आपस में सेपरेट करेंगे। जो हमारा ग्रुप है उसको हम ब्रैकेट में लिखेंगे यहाँ पर। नेक्स्ट हम एग्जाम्पल जो ले रहे हैं यहाँ पर H two N N H two group जो है वो उसके साथ में ये ग्रुप अटैच है दो कार्बन एटम का, और फिर एन एच टू। तो अब इसका नाम क्या हो जाएगा यहाँ पर, इथाइलिन डाई अमाइन है, ठीक है, ये ethylene di amine, ethane one two di amine. दो कार्बन एटम की चेन के अंदर टर्मिनल दोनों कार्बन एटम, दो ही कार्बन एटम है, दोनों पर N H two N H two attach है, तो ethane one two di amine I U P S C name हो गया और कॉमन नेम इथाइलिन डाई एमाइन हो गया। नेक्स्ट हम यहाँ पर जो कंपाउंड ले रहे हैं स्टूडेंट्स वो कंपाउंड है यहाँ हमने लिया है N H two C H two six N H two. तो बहुत ही कॉमन ये हमने कई बार पढ़ा भी हुआ है स्टूडेंट्स, पॉलीमर में मोनोमर यूज़ होता है। नायलॉन सिक्स सिक्स जो हम पॉलीमर बनाते हैं, यहाँ पर सिक्स कार्बन एटम की चेन है जिसमें टर्मिनल पोजीशन पर N H two, N H two जो है एमाइन ग्रुप आए हुए हैं, तो ये सी एच टू ग्रुप जो होता है ये मिथाइलिन ग्रुप होता है, ठीक है। तो हेक्सा मिथाइलिन सिक्स के लिए हम जो है प्रीफिक्स यूज करेंगे hexa, hexa methylene di amine, ठीक है। ये हो गया कॉमन नेम और IUPAC name hexene, hexane है सिक्स कार्बन एटम का जिसमें वन और सिक्स पोजीशन पर क्या लगा हुआ है, डाई एमाइन। नेक्स्ट जो है हमने यहाँ पर लिया दो कार्बन एटम की चेन है जिसमें सेकंड कार्बन एटम पर एमाइनो ग्रुप लगा हुआ है और नहीं तो ये इथेनॉल है, टू एमाइनो इथेनॉल। नेक्स्ट जो है यहाँ पर हमारे पास में नेक्स्ट कंपाउंड है H two N C H two whole thrice C O H, four amino, यहाँ पर वन थ्री कार्बन एटम, चार चार कार्बन एटम हो गए टोटल, जिसके अंदर हमारे पास में फोर्थ कार्बन एटम पर, क्योंकि carboxylic एसिड हमारे पास में सबसे बड़ा फंक्शनल ग्रुप आ गया है तो यहाँ से नंबरिंग स्टार्ट होगी, तो one two three four, four carbon atom पर एमाइनो लगा हुआ है तो फोर एमाइनो ब्यूटानोइक एसिड हो गया इसका नाम। कंपाउंड हम देखें यहाँ पर हमारे पास में ये तीन कार्बन एटम की चेन है जिसमें सेकंड कार्बन एटम पर नाइट्रो ग्रुप लगा हुआ है, फर्स्ट कार्बन एटम पर हमारे पास में एमाइन ग्रुप लगा हुआ है जिसके साथ में एक मिथाइल ग्रुप है, तो ये N methyl two nitro propana amine, ठीक है, प्रोपेना एमाइन क्योंकि थ्री कार्बन एटम्स हैं तो प्रोपेना एमाइन होगा और एन पर मिथाइल ग्रुप अटैच है तो आपने इसका नाम देना है N methyl two nitro propana amine. Next जो है हम यहाँ पर एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं स्टूडेंट्स। इसके साथ में हमने यहाँ पर देखा कि हमारे पास में यहाँ पर थ्री कार्बन एटम की चेन है, एलाइल है, ये एलाइल ग्रुप है जिसमें अमाइनो ग्रुप लगा हुआ है तो एलाइला एमाइन यहाँ पर ये हो गया। और आ, हम यहाँ पर इसका अगर IUPAC नेम देखें तो prop two ene one amine ये हो जाएगा क्योंकि थ्री कार्बन एटम है जिसमें सेकंड कार्बन एटम पर ईन लगा हुआ है, वन पर एमाइन ग्रुप लगा हुआ है, तो prop two ene one amine या प्रॉप टू ईना एमाइन भी हम यहाँ पर कंबाइन कर सकते हैं ईन और एमाइन को आपस में, क्योंकि एमाइन तो अंडरस्टूड है, नंबर वन पोजीशन पर ही है और डबल बॉन्ड को हमने यहाँ पर स्पेसिफाई कर दिया तो प्रॉप टू ईने ईना एमाइन, तो ये जो है हमारे पास में यहाँ इसका IUPAC नेम हो जाएगा। तो आई होप ये वीडियो आपको हेल्प करेगा। यहाँ पर nomenclature हमने aliphatic amines का, कॉम्प्लेक्स aliphatic amines का, aralkyl amines का डिस्कस किया है बहुत सारे एग्जाम्पल्स के साथ में। इसको प्रैक्टिस ज़रूर करें और भी एग्जाम्पल्स को प्रैक्टिस करें जहाँ से भी आपको एग्जाम्पल्स मिलते हैं एनसीईआरटी के। तो वीडियो अच्छा लगे अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा स्टूडेंट्स।